Brunch word का हिंदी मीनिंग क्या होता है, आइए आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। Brunch वर्ड का हिंदी मीनिंग होता है नाश्ता या फिर कलेवा। Brunch वो बेसिकली वो खाना होता है जो हम नाश्ता मतलब कि ब्रेकफास्ट या फिर लंच के बीच में करते हैं। तो ब्रेकफास्ट प्लस लंच क्या हो गया, Brunch हो गया। तो उसके बीच में जो हम भोजन करते हैं उसे Brunch कहते हैं। आइए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। We always have brunch together on Sunday. इसका क्या मतलब हुआ कि रविवार को हम हमेशा एक साथ नाश्ता करते हैं। तो आई होप Brunch वर्ड का हिंदी मीनिंग आप लोग जान गए होंगे। ऐसे ही और डेली यूसेज वर्ड जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।